बस गया तू सौतनिया के द्वार सजना, कहाँ है तेरा?
आज की इस वीडियो में हम Pakistani living legend film actress के बारे में बात करेंगे, जिसको पाकिस्तान की तारीख में जितनी शोहरत और मकबूलियत हासिल हुई, शायद ही किसी और film actress के हिस्से में ऐसी शोहरत आई हो। कई दहाइयां पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री पर राज करने वाली one and only film star Shabnam ji.
हो मेरा बाबू छैल छबीला मैं तो नाचूंगी, हो मेरा बलमा रंग रंगीला मैं तो नाचूंगी।
Film star Shabnam आजकल पाकिस्तान में मुकीम है, बल्कि पिछले तीन माह से पाकिस्तान में मौजूद हैं। क्या film star shabnam हमेशा के लिए पाकिस्तान आ गई हैं? bangladesh क्यों छोड़ा? पाकिस्तान के किस शहर और किसके पास रहती हैं? कितना अरसा पाकिस्तान में रहेंगी? वापस bangladesh जाएंगी या नहीं? और शबनम जी की फैमिली में बेटे के अलावा अब कोई भी इस दुनिया में नहीं है। filmstar shabnam जिसने शोहरत और ग्लैमर की रंगीन दुनिया को भरपूर एंजॉय किया, मगर उम्र के आखिरी हिस्से में अकेली रहने पर मजबूर। कैसे jharna basik से शबनम बनी? शबनम जी का असल नाम jharna basik है, जो 17 अगस्त 1942 को उस वक्त के मगरबी पाकिस्तान ढाका में पैदा हुई। ताल्लुक एक बंगाल के बुद्ध मत मजहब से है। ढाका में बंगला बाजार हाई स्कूल में जेर तालीम थी और अपने स्कूल के दिनों से ही बतौर डांसर मशहूर हो गई, क्योंकि शबनम बहुत अच्छा रक्स करना जानती थी। शबनम के वालिद उस वक्त की फुटबॉल टीम ढाका के रेफरी थे। शबनम की बड़ी बहन गुलकारा थी। शबनम अपनी पहली फिल्म में बतौर डांसर अपीयर हुई। ये फिल्म ढाका में बनी थी। कैरियर की शुरुआत बुलबुल फिल्म एकेडमी से की। उनके वालिद के करीबी दोस्त ने बतौर डांसर बंगाली फिल्म जिसका नाम था ई देश तूमर अमर में मुतारिफ करवाया। फिर इसके बाद दूसरी फिल्म में भी बतौर डांसर, फिल्म का नाम था राजधनीर बोके। यहाँ से शबनम को पहचान मिली। फिल्म बिन शबनम को डांसर के अलावा बतौर फिल्म हीरोइन देखना चाहते थे। इस तरह वो एज ए फिल्म हीरोइन एक फिल्म में नजर आई। ये फिल्म भी बंगाली थी। अगर बात की जाए उनकी पहली उर्दू फिल्म की तो उन्नीस सौ बासठ में फिल्म डायरेक्टर एहतशाम ने ढाका में एक उर्दू फिल्म बनाने का ऐलान किया, जिसकी मौसीकी robin ghosh ने तरतीब दी। फिल्म का नाम था chanda, जो 13 अगस्त उन्नीस सौ बासठ को रिलीज हुई। ये शबनम जी की पहली उर्दू फिल्म थी और ये फिल्म सुपरहिट हो गई। हालांकि उस वक्त वो उर्दू भी सही तरीके से नहीं बोल सकती थी, मगर फिर भी ये फिल्म कामयाब रही। इस फिल्म के चर्चे कराची और लाहौर सर्किट में भी सुनाई दिए और इस फिल्म में हीरो रहमान थे। उन्नीस सौ उनहत्तर में शबनम एक मुकम्मल हीरोइन के रूप में चॉकलेटी हीरो वहीद मुराद के साथ जलवागर हुई। ये लाहौर में बनने वाली उनकी पहली फिल्म थी। फिल्म का नाम था andleeb, जिसमें वहीद मुराद, शबनम, मुस्तफ़ा कुरैशी, आलिया, तालिश मेन कास्ट का हिस्सा थे। इस फिल्म ने लाहौर और कराची सर्किट में गोल्डन जुबली मनाई। यहाँ से शबनम के अरूज के दौर का आगाज हुआ। फिर filmstar shabnam बाकायदा लाहौर शिफ्ट हो गई। फिर उन्नीस सौ इकहत्तर में डायमंड जुबली फिल्म dosti रिलीज होती है, जो पंजाब पिक्चर्स के बैनर तले बनी। इस फिल्म में फिल्म स्टार एजाज शबनम के हीरो थे, जबकि फिल्म स्टार रहमान, हुस्ना, रंगीला, तालिश और साकी भी कास्ट का हिस्सा थे। इस फिल्म की ज्यादातर शूटिंग लंदन में हुई थी और यही वो साल था जब bangladesh पाकिस्तान से अलग हुआ, लेकिन यहाँ से शबनम के रोशन और कामयाब फिल्मी कैरियर का आगाज हुआ। मगर bangladesh के अलग हो जाने की वजह से वहां पर फंसे पाकिस्तानी और पाकिस्तान में रहने वाले बंगाली तमाम लोग वापस अपने इलाकों में जाना शुरू हो गए, जिनमें बहुत सारे बंगाली फनकारों में पाकिस्तान के दो अजीम फनकार शबनम और फिल्म स्टार रहमान थे।
शबनम को मजबूरन पाकिस्तान छोड़कर bangladesh जाना पड़ा। उस वक्त शबनम अपने कैरियर के अरूज पर थी और बहुत सारी फिल्में ज़ेर तकमील थी। bangladesh जाने के कुछ ही अरसे के बाद शबनम उन फिल्मों की तकमील के लिए वापस पाकिस्तान आई। उनमें से एक फिल्म जो 1973 में रिलीज हुई, उस फिल्म का नाम था अनमोल, जो कि शबनम की दूसरी डायमंड जुबली फिल्म थी, जो कराची सर्किट में 117 हफ्ते चली। अपने फिल्मी कैरियर में इस कदर मसरूफ हुई कि पाकिस्तान की मसरूफ तरीन urdu films की हीरोइन बन गई। फिल्म डायरेक्टर और प्रोड्यूसर्स की शबनम के घर के बाहर लाइनें लगना शुरू हो गई। हर कोई शबनम को अपनी फिल्म में हीरोइन कास्ट करना चाहता था। फिर इससे अगले साल फिल्म स्टार nadeem और shabnam की प्लेटिनम जुबली फिल्म dil lagi रिलीज होती है, जिसने बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा दी। ये एक रोमांटिक और म्यूजिकल फिल्म थी। इस फिल्म के गाने भी बेहद मकबूल हुए, जिनमें एक मशहूर गाना दिल लगी में ऐसे दिल को लगी कि दिल खो गया।
दिल को लगी कि दिल खो गया, हर दिल खो गया, किसी का दीवाना ये दिल हो गया।
कामयाबियों का सिलसिला तवील होता गया। फिर 1977 में एक बहुत बड़ी डायमंड जुबली फिल्म रिलीज हुई, जिसने पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में रिकॉर्ड बिजनेस किया, जो कराची सर्किट में 401 हफ्ते चली, यानी तकरीबन 6 साल सिनेमा घरों की जीनत बनी रही। नजरुल इस्लाम की इस फिल्म ने कामयाबी के रिकॉर्ड कायम कर दिए। इस फिल्म में सदाबहार जोड़ी nadeem और shabnam एक साथ थे और इसी फिल्म के बाद फिल्म बीन इस जोड़ी के दीवाने हो गए। इस फिल्म के गीत भी सदाबहार थे, जो आज तक कानों में रस घोलते हैं, जिनमें मशहूर गाने mujhe dil se na bhulana, चाहे रोके ये जमाना, रूठे हो तुम तुमको कैसे मनाए पिया।
रूठे हो तुम तुमको कैसे मनाऊं पिया, बोलो ना, बोलो ना।
फिर इसी जोड़ी ने पाकिस्तान की फिल्म हिस्ट्री में जितनी शोहरत और मकबूलियत हासिल की, शायद ही किसी और जोड़े को मिली हो। फिल्म स्टार shabnam ना सिर्फ बेहतरीन अदाकारा बल्कि एक बाकिरदार खातून थी। फिल्म स्टार shabnam ने आज तक कभी गैर अखलाकी लिबास नहीं पहना और ना ही वो कभी देर तक रात शूटिंग किया करती थी, बल्कि अपने कैरियर की शुरुआत में अरूज हासिल करने से पहले जिस शख्स से प्यार हुआ उसका नाम था robin ghosh, जिसका ताल्लुक मसीही मजहब से था। robin ghosh भी एक अजीम मौसीकार और एक अजीम पाकिस्तानी फनकार थे। दोनों ने शादी की और अल्लाह पाक ने दोनों को एक बेटे से नवाजा, जिसका नाम रोनी घोष रखा। शबनम जी पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के साथ 3 दहाइयां मुंसलिक रहीं। इस दौरान पाकिस्तान और bangladesh अलग अलग मुल्क बने, लेकिन इसके बावजूद शबनम की मकबूलियत और शोहरत में कोई कमी नहीं आई, क्योंकि ये मोहब्बत सरहद या कौमियत की मरहून मिन्नत नहीं थी। पूरा पाकिस्तान फिल्म स्टार shabnam को दिलो जान से प्यार करता था और अब भी करता है। 3 दहाइयों तक बतौर फिल्म इंडस्ट्री में मुकम्मल आबोताब से चमकने वाली शबनम का फिल्मी कैरियर ज़वाल पजीर होना शुरू हुआ। चंद साल बतौर करेक्टर एक्ट्रेस पाकिस्तानी फिल्मों में नजर आई। फिर उन्नीस सौ सतानवे में शबनम ने अपने शोहर robin ghosh और बेटे रोनी के साथ bangladesh शिफ्ट होने का फैसला किया। लाहौर में मौजूद अपनी जायदाद को फरोख्त करके bangladesh चली गई और वहां जाकर बंगाली फिल्म इंडस्ट्री से मुंसलिक बांग्लादेशी फिल्म इंडस्ट्री में भी शोहरत और इज्जत समेटी, लेकिन जो शोहरत, इज्जत और मकबूलियत पाकिस्तान में मिली वो नाकाबिले बयान है। 15 सालों बाद 2012 में शबनम जी अपने शोहर robin ghosh के साथ पाकिस्तान वापस आई। पाकिस्तान आकर अपने दरीना दोस्तों के साथ वक्त बिताया। पाकिस्तान ने शबनम का पुरतपाक इस्तकबाल किया। कुछ अरसा क़याम करने के बाद दोबारा आने का वादा करके वापस bangladesh चली गई। फिर 2016 में शबनम और robin ghosh का साथ टूट गया। robin ghosh अचानक इस दुनिया से रुखसत हो गए। शबनम का अकलौता बेटा रोनी घोष, जो कि लंदन में जेर तालीम था, वो वापस bangladesh आया और अपनी वालदा के साथ रहना शुरू कर दिया। इस दौरान शबनम एक बार फिर पाकिस्तान आई और यहाँ आकर एक टीवी ड्रामे में भी काम किया। इसके अलावा पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोज और प्रोग्रामों में मोहब्बत समेटी। फिल्म स्टार शबनम को पाकिस्तान में जिस कदर मोहब्बत इज्जत मिली वो अल्फाज में बयान करना मुमकिन नहीं। फिर ऐसा वक्त भी आया कि शबनम ने मुस्तकिल तौर पर पाकिस्तान शिफ्ट होने का फैसला किया, क्योंकि उनका अकलौता बेटा रोनी घोष जो कि लंदन में सेटल है, जबकि ससुराल में भी कोई भी अब इस दुनिया में नहीं। इसके अलावा शबनम जी की बहनों का भी इंतकाल हो चुका है, माँ सिवाय एक बहन के जो इंडिया में मुकीम है। यानी शबनम जी अब bangladesh में अकेली थी। दौलत, शोहरत और जायदाद होने के बावजूद खुद को अकेला महसूस करती थी। जिंदगी के 40 साल पाकिस्तान में गुजारने वाली शबनम जी ने पाकिस्तान जाने का फैसला किया, क्योंकि पाकिस्तानी अपनी पलकें बिछाए अपनी शबनम जी का इंतजार कर रहे थे। और यूं शबनम जी पाकिस्तान आई और यहाँ अपने दरीना दोस्त के पास जो फैसलाबाद में मुकीम है वहाँ रिहाइश अख्तियार की। तकरीबन पिछले तीन माह से पाकिस्तान में मौजूद है। शोबिज इंडस्ट्री से जुड़े दोस्तों के साथ मिलती और वक्त गुजारती हैं। माजी की हसीन यादों को साथ लिए अपने साबका मुल्क पाकिस्तान में मौजूद हैं और लंबा अरसा क़याम का इरादा रखती हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में शिरकत करती हैं और शॉपिंग करने बाजार भी जाती हैं। film star shabnam, जिसने 170 के करीब पाकिस्तानी फिल्मों में काम किया, जिसने तेरह निगार अवार्ड हासिल किए। इसके अलावा भी पाकिस्तान की जानिब से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड समेत मुतअद्दिद अवार्ड से नवाजा गया। bangladesh के पाकिस्तान से अलग होने के इस अजीम सदमे में एक बहुत बड़ा सदमा यह भी था कि शबनम जी को ना चाहते हुए भी पाकिस्तान छोड़कर वहां शिफ्ट होना पड़ा। film star shabnam एक ऐसी फनकारा है जो दो मुल्कों की एक जान है। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक पाकिस्तान की इस अजीम फनकारा को सेहत तंदुरुस्ती और लंबी जिंदगी अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारी मालूमाती वीडियो अच्छी लगी होगी। मजीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए अभी हमारा चैनल इन्फॉर्मेशन विद Fawaz को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप शबनम जी को कुछ कहना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। मिलते हैं बहुत जल्द एक अच्छी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।